Welcome friends, welcome in YouTube channel Shiv consultancy के यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दो हफ्ते से हमने एक नया सीरीज शुरू किया है कि Balance sheet को इजीली कैसे अंडरस्टैंड करना है। जो लोग नॉन अकाउंट बैकग्राउंड से है तो उनको Balance sheet जब भी हाथ में आती है तभी पढ़ना या समझना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है, जिसकी वजह से फिर अगर कुछ इश्यूज है तो वो उसको हाईलाइट नहीं कर सकते, या अगर उनको कुछ क्वेरीज भी है तो वो नहीं बता पाते because वो अंडरस्टैंड ही नहीं कर पाते। तो हमने पहले पार्ट में दिखाया था कि Sinking Fund कलेक्शन कैसे होगा, इन्वेस्टमेंट और यूटिलाइजेशन कैसे होगा। सेकेंड में हमने दिखाया था कि Repair Fund सेम कलेक्शन कैसे होगा, यूटिलाइजेशन कैसे कर सकते हैं। अभी हम थर्ड पार्ट में दिखा रहे जा रहे कि share capital. अभी जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं या शेयर मार्केट में काम कर रहे हैं वो इससे थोड़ा सा को रिलेट कर पाएंगे और शायद इजीली अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो अगर आपने आपका Balance sheet का फर्स्ट लायबिलिटी साइड का पार्ट देखा होगा तो उसमें आपको दो पॉइंट दिखते हैं कि ऑथोराइज share capital और इशू share capital. अभी दोनों में आपको डिफरेंस दिख रहा है। अगर आप स्क्रीन पे देख रहे हो तो ऑथोराइज share capital में आपको यहाँ पे दिख रहा है कि 44,000 शेयर से ऑफ 50 रुपीज़ ईच, जिसका अमाउंट यहाँ पे 22 लाख दिखाया है। और इशूड जो share capital है, पेड अप कैपिटल है, उसको 470 शेयर और 50 रुपीज़ ईच, जिसको 23,500 दिखाया है। तो एग्जैक्टली हम देखते हैं कि ऑथोराइज कैपिटल और इशूड कैपिटल में क्या डिफरेंस रहता है। तो authorise capital means maximum share value. अगर कोई भी कंपनी या कोई भी society है तो उसका मैक्सिमम शेयर कितना डिवाइड हो सकता है वो ऑथोराइज share capital में डिसाइड किया जाता है। और 50 रुपीज़ का एक शेयर है, इसकी वजह से उसका इनटू अमाउंट कितना होगा वो आपको यहाँ पे Balance sheet में आपको ऑथोराइज में कैपिटल में दिखेगा। अभी कैपिटल का देखने जाएंगे तो कैपिटल मीन्स एग्जैक्टली कितने शेयर्स इशू हुए हैं लोगों को। सपोज आपके यहाँ पे, जैसे मैंने स्क्रीन में भी दिखाया था, सपोज आपके यहाँ पे हंड्रेड मेंबर का सोसाइटीज़ है और आपके हंड्रेड इंटू फाइव इतने शेयर्स अभी इशू हुए हैं, बट हो सकता है कि आपका ऑथोराइज कैपिटल ज़्यादा होगा, आपके यहाँ पे ज़्यादा लिया होगा, लेकिन आपका इशू कितना हुआ है तो, तो वो दो डिफरेंस आपको यहाँ पे Balance sheet में दिखाई देंगे। अभी ये कभी डिसाइड होता है और कौन डिसाइड करता है, ये भी एक क्वेश्चन लोगों के मन में उठता है। तो जब भी आपकी society एज पर bylaws आपकी society register होती है और आप लोग bylaws का एडॉप्शन करते हो, जब भी आपके यहाँ पे रजिस्ट्रार को बुलाया जाता है, मीन्स ये सारा प्रोसेस एक्चुअली बिल्डर ही आपको करके देता है। तो जब भी ये bylaws का एडॉप्शन होता है तभी आपका एडॉप्टेड bylaws में, अगर आप स्क्रीन में भी देखोगे, यहाँ पे मैंने मराठी वाला लिया है क्योंकि तभी मेरे पास वही था। तो जब भी आप bylaws एडॉप्ट करते हो तो एडॉप्ट करते समय आपका जब भी रजिस्टर आता है तो bylaws एडॉप्टेड में आपका कितना शेयर्स रहेगा, मीन्स आपका ऑथोराइज शेयर कितना रहेगा, उसका वैल्यू मैक्सिमम कितना रह सकता है और आपका इशू कितना है वो तो आप कितना भी मेंटेन कर सकते हो। तो ये यहाँ पे डिफाइन किया जाता है। और जैसे जैसे हर ईयर मीन्स आपके जितने भी ट्रांसफ़र होते जाते हैं या फिर आप घर बेचते हो या किसी भी वजह से जो भी होता है, तो share capital का अमाउंट आपके पास हर साल आता ही होगा, नॉट नेसेसरी कि हर साल, बट जब भी आपके घर के ट्रांसफ़र होते हैं, फ्लैट के ट्रांसफ़र होते हैं सोसाइटीज़ में, तभी आप जो कलेक्शन करते हो, टू फिफ्टी रुपीज़ पहले था फिफ्टी रुपीज़ से, अभी तो दस शेयर इशू किए जाते हैं, तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ जब भी आप मेंबर से लेते हो तो आपके Balance sheet में ये रिफ्लेक्ट होता होगा कि twenty three thousand five hundred था पहले, और जैसे ही ट्रांसफ़र होते गए तो हर साल इसमें ऐड होते होते कितना share capital जमा हो रहा है, तो ऐसे ये Balance sheet में दिखाया जाता है। अभी इसको और समझने का और एक इजी वे है, अगर आपके पास आपका share certificate हो तो उसमें भी आप देख सकते हैं कि ऑथोराइज share capital आपका कितना था और आपको इसमें से डिवाइड कितना हुआ है, तो ये आप आपके share certificate में भी कोरिलेट कर सकते हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन उसमें भी आपको मिल जाती है। अगर इससे रिलेटेड आपके कुछ भी क्वेरीज है तो आप हमें पूछ सकते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे कई सारे वीडियोस हम लोग शेयर कर रहे हैं ताकि लोगों का नॉलेज बढ़े और जब भी वो हाउसिंग सोसाइटीज़ में काम करे तभी वो ईजीली उसको समझ सके और फिर अगर उनके कुछ क्वेरीज है तो वहाँ पे पूछ सके। अभी हम लोग मुंबई में और पूना में भी हाउसिंग सोसाइटीज़ में कई सारे सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। society मैनेजर देना, accounting, बिलिंग करवाना, टैक्सेशन, इवन लीगल सर्विसेज भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी सर्विस चाहिए आइदर मुंबई या पूना में तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट डिटेल आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर ये वीडियोज़ आपको पसंद आ रहे हो तो इसको लाइक करना और आपके दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि हमें भी और इनकरेज हो और हम लोग और अच्छे अच्छे नए वीडियोस बना सकें। So thank you, thank you for watching this video.